और अगर आजकल आप पुर्तगाल में अपने बायोमेट्रिक्स देते हैं तो आपका कार्ड
तो जी पुर्तगाल आइमा साउ सेबस्तियों में एक इंसान की अपॉइंटमेंट थी बायोमेट्रिक्स की और मैं उसके साथ गया था। वो पाकिस्तानी अपने दोस्त हैं, भाई हैं, तो वहाँ पे उनके बायोमेट्रिक्स आज हो गए हैं और वहाँ पे मैं अपने साथ कुछ क्वेश्चन साथ लिख के लेके गया था, जो आप लोग मुझसे ज़्यादा क्वेश्चन करते हैं, जैसे कि कुछ लोगों को मेल आ चुकी है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की और बाद में उनको नहीं आई, उन्होंने डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दिए। सेकंड क्वेश्चन है बेजा वालों के लिए, बेजा वाले बहुत ज़्यादा क्वेश्चन करते हैं कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है। तीसरा कार्ड है रिन्यूअल कार्ड के बारे में, क्योंकि आपको पता है अगस्त वाले लोगों का रिन्यू कार्ड अभी तक नहीं हुआ, ना ही ओपन हुई है रिन्यू, उनके कार्ड भी चारों के एक्सपायर हैं। फैमिली अपॉइंटमेंट्स और TRC card receive delay, ये मैंने टिश्यू पेपर के ऊपर लिख के लेके गया था ये सारे क्वेश्चन, क्योंकि पेपर में मैं अगर ऐसे निकालूं तो कुछ अलग ही सीन आगे वालों को दिखता है। तो एक एक चीज़ आपको बताता हूँ जिससे आप लोगों की बहुत ही हेल्प होने वाली है। तो वीडियो को स्टार्ट भी करते हैं, अपने टॉपिक पे आते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और Instagram और फेसबुक का पेज आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
यहाँ से स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले इस बाइक के, पाकिस्तानी बाइक के बायोमेट्रिक्स की डेट इस बंदे ने अपनी वकील के थ्रू उठवाई और ये चाहता था कि मैं वकील को अपने साथ लेके जाऊँ, लेकिन वकील 300 यूरो और मांग रहा था, जो कि समझ में आता है, सारे वकील इतने लेते हैं, कोई 300 कोई 400 लेता है साथ जाने के अलग से। तो इस बंदे ने कहा कि यार मेरे पास आजकल सलमान इतने पैसे नहीं है और इंसान ये बहुत अच्छा है और मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा है जैसे आप लोग हैं। तो आ, मैंने कहा it's okay, और मैं भी चाहता था कि मैं ऐसा कोई केस हो तो मैं खुद साथ जाऊँ, और ऐसा पाँचवीं दफ़ा हुआ है। दो दफ़ा मैं इंडियन बाई के साथ गया हूँ और दो दफ़ा पाकिस्तानियों के साथ गया हूँ। एक दफ़ा मैं बंगाली बाई के साथ गया था तो आ, वो जो इंस्पेक्टर थी उसने मुझे अंदर आने नहीं दिया था, ठीक है। मैं अभी आपको बोल दूँ कि हाँ भाई मैं आ, उसके साथ भी गया था तो सारी कार्रवाई हो गई थी, नहीं। तो यहाँ पे आपको पता है इंस्पेक्टर का बहुत सिस्टम होता है, वो ना कह दे तो ना ही होता है। तो एनीवे इस बाई के साथ भी गया, इसके अच्छे से बायोमेट्रिक्स हो गए और इसकी फैमिली को पाकिस्तान में प्रॉब्लम है, इसके पेरेंट्स को, कि मतलब कि उनकी तबीयत वाकई ख़राब है, तो वो एक डिक्लेरेशन भी पाकिस्तानी हॉस्पिटल से उन्होंने बनवाया हुआ था, तो हम वो भी वहाँ पे उनको सबमिट किया। अल्लाह करे उनका कार्ड आ जाए। तो अभी मैं एज आ लॉयर तो नहीं कह सकता, लेकिन मैं पुर्तगीसी में ही बात कर रहा था, तो मैंने ऐसे ही अपना टिश्यू अपने पॉकेट से निकाला, तो मैंने कहा आ, मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? उन्होंने कहा पूछो। जब आप पुर्तगाल में पुर्तगीसी में बात करते हैं ना, तो जो आगे सुन रहा होता है ना आपको, जो इंस्पेक्टर होता है, वो थोड़ा सा पोलाइट, थोड़ा सा नरम हो जाता है, क्योंकि पुर्तगाल में ना लैंग्वेज बैरियर बहुत ज़्यादा है। आप लोग यहाँ पे आते हैं, वो आप लोगों को कहते हैं आप पुर्तगाल में हैं तो पुर्तगीसी बोलनी चाहिए। एनीवे मैंने उसको अपना सारे क्वेश्चन लिखे हुए थे, ये तकरीबन छः हैं, ठीक है, one two three four five six. मैंने कहा कि ये पुर्तगाल में जिन लोगों को बायोमेट्रिक्स आई हुई थी और बाद में आप लोगों ने कैंसिल कर दी, जैसे कि सारे लोग ये मुझे कमेंट्स करते हैं, किसी की ईमेल आ गई है तो किसी की डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने की ही ऑप्शन नहीं आई, तो मैंने कहा ये क्या है। तो जिन लोगों को ईमेल नहीं आई वो बेचारे परेशान हैं। उसमें एक मेरा दोस्त है, मैंने ऐसे उनको कहा तो उसने कहा आपको परेशान नहीं होना, हम इसके ऊपर वर्कआउट कर रहे हैं, हो सकता है कि एक से दो हफ्ते के अंदर सारे लोगों को ईमेल आ जाएगी। और अब इस ईमेल में बेजा वाले लोग भी हैं, ठीक है, ये मैंने एक्स्ट्रा पूछा कि मैंने कहा कुछ लोग बेजा में आउट ऑफ लिस्बन में हैं, तो उन लोगों को भी सेम प्रॉब्लम और परेशानी का सामना है। तो उसने कहा कि सिर्फ एक से दो हफ्ता आप लोग इंतज़ार कर लो, इसके बीच बीच में आपको सारा कुछ और सब लोगों को ईमेल आ जाएंगी। अल्लाह करे अभी ऐसा ही हो, तो आप लोग परेशान ना हो। मैं समझता हूँ यार आप लोग बहुत परेशान होते हैं, क्योंकि जब हमें ईमेल नहीं आती, क्योंकि जिन लोगों को सेकंड ईमेल फिर से आ जाती है कि हाँ भाई फ़लाँ दिन आपके बायोमेट्रिक्स हैं, वो तो रिलैक्स हो जाते हैं। लेकिन जिन लोगों को आते ही नहीं है, जैसे कि बहुत ज़्यादा लोग हैं, एक नहीं कोई हज़ारों लोग हैं यार, जिनमें लड़कियाँ अलग हैं, बॉयज़ अलग हैं, तो आप लोग इंतज़ार कर लें, ज़रूर आप लोगों को एक से दो हफ्ते के अंदर ईमेल आ जाएगी। और चार सितंबर वाले वो बहुत परेशान हैं और पाँच सितंबर वाले, तो थोड़ा सा आप सब्र रख लें। आप लोगों का स्पेशल पूछा है, अल्लाह करे यार, मेरी भी दुआ है आप लोगों को अभी जल्दी से आपके बायोमेट्रिक्स की डेट मिल जाए। और फिर सेकंड नंबर पे मैंने उसको पूछा कि लोगों के कार्ड एक्सपायर हो रहे हैं, और जब भी मैं उससे कोई क्वेश्चन करता था साथ ही मैं उसको बाद में ऐसे भी कर लेता था, आराम से ओपन करता था ताकि उसको भी इतना खास पता ना चले। लेकिन वो बहुत अच्छी लेडी थी, थोड़ी सी अकरुद थी, लेकिन पुर्तगीसी बोलते हैं ना तो ज़रा ओके हो जाता है। तो अगस्त वालों के कार्ड तो एक्सपायर हो चुके हैं और अभी सितंबर वाले भी रेडी हैं, उनके कार्ड एक्सपायर हैं, रिन्यू ओपन नहीं हो रही। तो मैंने कहा जिन लोगों ने अपने घरों में जाना है तो आ, वो तो जा ही नहीं सकते। तो उस लेडी ने मुझे कहा कि पुर्तगाल ने अनाउंस किया है कि जिस जिस बंदे का Residence card एक्सपायर हो चुका है वो छः आठ महीने एक साल और तक वैलिड है। मैंने कहा वो तो समझ में आ गया, लेकिन वो तो पुर्तगाल में रहने वालों के लिए है ना कि हम लोग यहीं पे रहते हैं। लेकिन मसला है कि आ, मुझे जैसे कि पाकिस्तान जाना है, किसी को इंडिया में जाना है, सो गमी खुशी हो जाती है, तो वो लोग तो बेचारे नहीं जा पाएंगे ना। तो उसने कहा कि आपको ये करवा घूंट पीना ही होगा और हम इसके ऊपर आपको कुछ नहीं कह सकते, आपको इंतज़ार करना है। इसके ऊपर हो सकता है कि रिन्यू हम फिर से ओपन करेंगे और बहुत जल्दी ओपन करेंगे, तीन महीने के एक साथ, जिससे सारे लोग कवर हो जाएंगे। तो अगर वो एंड ऑफ अक्टूबर में भी रिन्यू ओपन कर देते हैं तो इससे हम लोगों की, आप लोगों की हेल्प हो जाएगी। अल्लाह करे अभी आहिस्ता आहिस्ता इसके ऊपर वर्कआउट तो हो ही रहा है। और फिर मैंने उसके ऊपर पूछा कि यार फैमिली अपॉइंटमेंट्स के बारे में आप कुछ बता सकते हो, क्योंकि फैमिली अपॉइंटमेंट्स नहीं ओपन हो रही काफ़ी देर से। उसने कहा इसके बारे में मेरे पास कोई भी अपडेट नहीं है और मैं आपको कुछ नहीं कह सकती, आपको इंतज़ार करना है क्योंकि आपके अलावा भी बहुत ज़्यादा लोग हैं, दूसरे कंट्रीज़ के भी लोग हैं। उसने मुझे ऐसा ही बोला कि सिर्फ इंडियन, पाकिस्तानी, नेपाली, बंगाली नहीं है, दूसरे भी कंट्रीज़ के लोग हैं जो फैमिली अपॉइंटमेंट्स का इंतज़ार कर रहे हैं। बाद में मैंने पूछा कि trc card जिन लोगों के डिले हो रहे हैं इसके बारे में उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया, क्योंकि मैंने तो काफ़ी लंबी लिस्ट बनाई हुई थी, लेकिन इतना टाइम नहीं होता ना कि वो आपको एक एक चीज़ गाइड करे, वो केड़ी साडी फुफ्फी दी कुड़ी है यार या धी है। तो इस वजह से मैं जितना भी अपना पूछ सकता था मैंने पूछा। एक दो क्वेश्चन का उसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन मैं समझता हूँ उनके पास रश ही बहुत ज़्यादा है आजकल। लेकिन वो एक चीज़ क्या है मैं आपको अभी बता दूँ कि वो काम हर एक चीज़ के ऊपर कर रहे हैं। जैसे कि पुर्तगाल का नेशनैलिटी ला सारे लोग वीडियोस बना रहे हैं और इसके ऊपर भी वो वर्कआउट कर रहे हैं। मैं अपनी रिसर्च करने के बाद ही वीडियो डालूंगा, इसमें शायद हो सकता है कोई दो चार दिन लग जाए, मैं ऐसे ही नहीं डाल सकता। लेकिन अभी आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें अच्छी हो रही हैं। और अभी आता हूँ महात्मा गांधी वाली जगह पे, वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ अभी तक दो से तीन लोगों के ही कार्ड आए हैं, सॉरी दो लोगों के कार्ड आए हैं, ठीक है, जिनमें से एक इंडियन भाई का मैंने आपको बताया था, और उनका कार्ड शायद इसलिए भी आया क्योंकि उन्होंने एक डिक्लेरेशन लगाया था कि हाँ भाई मेरी बेटी को इंडिया में मसला है, तो शायद इसलिए भी उनका कार्ड जल्दी आ गया, ठीक है। और मन जिस दिन पहले दिन लोगों के बायोमेट्रिक्स स्टार्ट हुए थे उसी दिन उस भाई के बायोमेट्रिक्स हुए थे, तो ये चीज़ भी मैं गाइड कर दूँ। और उसका जुनता लिस्बन का था, ये तो हो गया। और उसके बाद लोजा वन स्टोर में भी लोगों के कार्ड आना स्टार्ट हो गए हैं। लेकिन महात्मा गांधी में जितने भी लोग बायोमेट्रिक्स दे रहे हैं, प्लीज़ आप लोग परेशान ना होएं। मेरे नज़दीक, मेरी रिसर्च के नज़दीक आप लोगों को कार्ड बहुत अच्छे से और सबसे जल्दी मिलेगा। वो इसके ऊपर वर्कआउट कर रहे हैं। और आजकल तो जब आप, आप बायोमेट्रिक्स देने जाते हैं तो वो आपको ईमेल भी सेंड कर रहे हैं कि हाँ भाई वेरिफिकेशन की, आसान लफ्ज़ों में जब आपके बायोमेट्रिक्स हो जाते हैं तो वो आपको ईमेल सेंड करते हैं। पहले लोगों को नहीं आ रही थी, लेकिन अभी लोगों को ईमेल भी आना स्टार्ट हो गई है, तो विच इज़ क्वाइट वेल. अगर आजकल आप पुर्तगाल में अपने बायोमेट्रिक्स देते हैं तो आपका कार्ड एक महीने के अंदर भी आ सकता है, लेकिन कुछ लोग बेचारे ऐसे भी हैं जिनके कार्ड महीनों से अटके हुए हैं। लेकिन जो नए लोग जा रहे हैं ना, उनका कार्ड थोड़ा सा जल्दी आ रहा है, एक महीने के अंदर, एक महीना पंद्रह दिन दस दिन के अंदर आ रहा है। लेकिन कुछ लोग बेचारे ऐसे भी होते हैं जिनका कार्ड आता ही नहीं है, तीन तीन चार चार महीने भी हैं। तो अगर नब्बे दिन के अंदर भी आपका trc card आपको मौसूल नहीं हुआ तो आप उनको ईमेल करें, बार बार ईमेल करें। और एक चीज़ मैंने अपनी वीडियो में बोला था कि जब भी आप अपने बायोमेट्रिक्स देने जाते हैं तो आप उस इंसान का नाम याद रखा करें। जैसे कि हम यहाँ पे गए थे, इस औरत का नाम था अंद्रिया, तो क्योंकि वो सिग्नेचर भी करती है ना, तो आप उनसे पूछ भी सकते हो, ठीक है। तो कैसे कि हाँ व्हाट्स योर नेम करके, या कोमो के वसे शामा क्वाले सो नो में, ये भी पूछ सकते हो पोलाइट वे से। तो आपको मैं क्यों ये कह रहा हूँ कि एक केस ऐसा हुआ था पाकिस्तानी, इसके ऊपर मैंने डिटेल से कभी वीडियो भी बनाई थी, उसका कार्ड पूरे चार महीने बाद आया था। और चार महीने बाद कैसे आया था, उसका कोई भी फालता नहीं था, वो भूल ही गए थे। पुर्तगाल में क्या होता है कि कभी इंसान की फाइल नीचे दब जाए ना तो वो दब भी जाती है, वो भूल ही जानते हैं यार कि हाँ किसी बंदे ने उसे trc card देना है, हालांकि उसका कोई फालता नहीं था। वो वहाँ पे जाता था, उसको अपॉइंटमेंट नहीं मिलती थी, वो कहते थे अपॉइंटमेंट लेके आओ। तो अपॉइंटमेंट पुर्तगाल में कोई लेना आसान काम है, बहुत या बहुत मुश्किल से मिलती है, आपको पता है। तो इस वजह से उस बंदे ने क्या किया, वो हमेशा वहाँ पे आयमा में जाता था। एक दफ़ा उसको वही औरत मिल गई जिसने उसके बायोमेट्रिक्स लेने थे, ठीक है। उसने उसको रिक्वेस्ट किया बाहर जाके कि हाँ ये आपने साइन किया है और प्लीज़ वो तो मुझे यार अंदर ही नहीं जाने दे रहे। और ये मैं ब्रेक के टाइम की बात बता रहा हूँ। वहाँ पे ब्रेक हुई, वो इंतज़ार बंदा बाहर ही कर रहा था, उसने उसकी शक्ल पहचानी और उसने उसका जब पेपर दिखाया कि ये आपके ही सिग्नेचर है, उस औरत ने कहा कि ये क्या है। उस औरत ने उसका पेपर लिया, ठीक है, और उसने कहा कि आप सब्र करो, मैं खुद ही जाती हूँ, तुम यहीं पे रहो। पूरे तीन घंटे वो इंतज़ार करता रहा, वो पेपर उसके पास ही था, लेडी के पास। बाद में वो लेडी तीन घंटे बाद उसके पास आई, उसने कहा तुम्हारे कार्ड में कोई इशू नहीं है, तुम्हें तुम्हारा कार्ड एक हफ्ते के अंदर रिसीव हो जाएगा। तो इस वजह से जिस बंदे ने सिग्नेचर आपके ऊपर पेपर के ऊपर किए होते हैं ना, आप उसका नाम और उसकी शक्ल ज़रूर याद रखा करें। ये एक टोटका मैंने आपको बताया, ये ज़रूर आजमाइएगा जिन लोगों के कार्ड नहीं आए, क्योंकि नॉर्मली आपको वो अंदर जाने ही नहीं देते, कहते हैं कि अपॉइंटमेंट लेके आओ। और मैंने अपने बहुत अच्छे से क्वेश्चन किए हैं, कुछ क्वेश्चन के जवाब नहीं दिए, लेकिन कोई बात नहीं। होप कि आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प हुई होगी। और आजकल तो अपॉइंटमेंट्स भी बड़ी मुश्किल से मिलती है। मुझे दुआ में याद रखें। अगर मैं कुछ मिस कर गया हूँ या स्किप कर गया हूँ, आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, कोशिश करूँगा उसी टॉपिक के ऊपर या वीडियो बना दूँ या रिप्लाई दे दूँ। मुझे दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।